यह भी किसी की बेटी है क्यों लिखा गया यहां पर संगीता क्यों लिखा गया यह भी तो किसी की बेटी है यह देखिए यह देखिए यह देखिए यह देखिए यहां पे इन ब्लैक बोर्ड पे जो है बच्चे कैसे पढ़ेंगे इस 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 में कैसे पढ़ेंगे बच्चे यहां पे जगा जगा पे छेदाप से भी हम पूछेंगे चिंदा मत कीजे आप भी हमारे सवालों का जवाब नहीं दे पाईएगा उमीद कीजे 100% महीना में एक महीना में 16 रुपिया यानि कहने का मतलब है कि 55-60 रुपिया पड़ एक महीना हो गया है इसकूल खुले हुए और खाना सिर्फ और सिर्फ आज से सुरू हुआ है इस पर क्या कहना चाहती है आप यह है क्लास्रूम और देखिए दिवालों पे असलील असलील बाते लिखी गई रहती है बेंच नहीं जाना सोची एक क्लास्रूम जो है सोलक कमरों का इस स्कूल में सही दलीत राइट एक्टिविस्ट है और यह बच्चों के भविष्चे के लिए नहीं आ है जो दलीत के बच्चे इसमें पढ़ते हैं उनको भविष्चे बचाने के लिए नहीं तो सरकार हमारे उपर केस करें लेकिन यह क्यों घुश्ट गया है चलिए बिहार के सरकारी विद्याले के उस कमरे में चलते हैं जिस कमरे के दम पे जो है बच्चे सरकारी विद्याले में बोलाया जाते हैं यानि जिस कमरे में खिचडी बनाया जाता है और यहां पे तीन-त बनाने का प्रियास कर रही हैं क्या बना रही है आप लोग खिचडी बन रहा है चलिए आप लोग खिचडी बनाती है तो एक महीना में आप लोगों को महनताना के रूप में कितना पैसा दिया जाता है साड़े सोला सो पर दे एक दीन में साड़े सोला सो एक हपता में महीना में साड़े सोला सो रूपिया यानि कहने का मतलब है कि पचपन से साथ रूपिया पर दे जरह सोचिए पचपन से साथ रूपिया पर दे दिया जाता है इन महिलाओं को खिचडी बनाने के लिए और एक म सोलो सो रुपिया दिया जाएगा तो यह लोग भरष्ट चार करेंगे की नहीं करेंगे तब रासन बेशना पड़ता है मजबूरी में अच्छा क्या बोल रही है आप मैडम जी आप रिकॉर्डिंग कर रही है क्या देखिए मैडम एक मैं बात बताता हूं आप प्रिंस्पल ह मैंने आपको कहीं कुछ नहीं बोला है अगर मैं आपसे दो चार गो उल्टा सिधा सवाल पूछ दा हूं दूंगा तो फंस जाएगा मैडम तो आप अपना कामीमंदारी से कीजिए और मैं अपने सर पे हाथ रख के कह रहा हूं कि मैं अपना कामीमंदारी से कर रहा हूं ठिक है वह आप हमारा स्टीं चर रही हम मिडिया वाले हैं दिन राथ स्टींग करते हैं आप अपना काम कीजिए ना पढ़ायेगा बचन को नो तो बचो कह भड्या बचेगा और हम मीडिया वाले सही चीजों को दिखाएंगे नहीं तो देश का भवी से बचेगा तो दोनों को मिलकर को देश का भवी से बचाना है अच्छा चलिए ठीक है इसलिए आपको हसी आ रहा है पूरा फिल्ड भी हम लोगा जा रहा है बच्चों का खाना बनाने के लिए और पूरा इस्कूल साफ करने के लिए और वो भी तिन-तिन महिना से नहीं दिया जा रहा है जरह सोचिये इस बच्ची की क्या गल्ती है जरह सोचिये सरकारी स्कूल में खाना अगर इस परकार के भवन में बनेगा तो इसमें छिपकिली गिर जायेगा तो कौन होगा दोशी हलाकि जब छिपकिली गिर जाता है तो इन लोगों से आके सवाल किया जाता है इन लोगों को मारा पिटा जाता है इन लोगों को जेल में डाल दिया जाता है लेकिन इस परकार के भरष्टचार को देश से क्यों नहीं भगाया जाता है अगर इतना पैसा में नहीं करोगे तो हम लोग दूसरा रख लेंगे जाओ जाओ 16 रुपया में काम कराया जाता अगर 16 रुपया में काम नहीं करोगे तो दूसरा को रख लेंगे जारा सोची है और सब एके को बरतन में बन जाता है एके को बरतन में जो है ना गिनिज बुक अफ वॉल्ड रिकॉर्ड है जारा सोची है मेडम क्या नाम हुग आपका शरिता कुमारी अच्छा ये बताईए आपके स्कूल में आया मैं सिक्षकों के खिलाब कुछ बोला क्या नहीं बोला सिर्फ और सिर्फ भरष्ट सिस्टम के खिलाब बोला सही है की नहीं मेडम एक महीना हो गया है स्कूल खुले हुए और खाना सिर्फ और सिर्फ आज से सुरू हुआ है इस पर क्या कहना चाहती है आप यह तो प्रोब्लम जो है यह बेंडर का प्रोब्लम तर समान नहीं आया था इसलिए तब समान लाने में एक महिना लग गया मैडम सही है न एक महिना से बच्चे जो है वो भूखे पड़ रह हैं यह सबना से नहीं बन रहा था अज पहले दिन बन रहा है ना वह भी मीडिया को देखके बन रहा हूं नहीं अड़ी थोड़े मालम है कि आज मीडिया आने वहला है तो आप लोगों को पहले इसे पाता था जब बाहर थे तब ही पता था यह जा शूले सब कि रह Александर स्टिवांग है। स्कूल में सही नहीं हैं अच्छाय यह बते कितना क्लास तक है यह स्कूल इट क्लास तक आठवा क्लास तक सरकार ने जनता कि टेक्स के पैसे से 16 कमरा बनवाया ताकि बच्चे पढ़ेंगे जैसे प्राइबट स्कूलों में सेक्षन वाइज होता है सक्षन-एक सेक्षन-दो वैसे ही बंश्था किया घ्या कि वोस्ता किया गया कि 16 में आठ टक के बच्चे की नहीं है इस स्कूल में अच्छा यह बताएं का पैसा कौन खा गया गांव के लोग या सिक्षक चा नेता आपके पास तीन यह क्योंकि हम नहीं बने हुए इसकी जनकारी हमको नहीं है अच्छा कब बनी आप यहां पे प्रिंस्पल 2019 में 2019 में दिसंबर में 2019 में दिसंबर में 20 21 और 22 का आधा हो गया है और अब यह तक नहीं पता चला है कि आखिरी स्कूल का बेंच जो है न वो कौन खा गया कैसे निगल गया और कैसे जो है बच्चे जो है नीचा बाइट के पड़ते हैं सही कि ने मेडम मैं अचल एक महीना में कितने कम चावर बन जाता है इसमेंaktai किसे पूछे आम कौनसे सहर की सर इसके बताएं करने सब्सक्राइद है की शिक्षा बेवस्ता की हेड हम खादान वे जो है दूसरे सर है अज पाड़त कि अच्छा मेडम यह बताइए बिहार के ग्रीह मंत्री कौन है कि आप हमारा इस्टिंग कर रही थी मोबाइल निकाल के ऐसे हमने आप से एक भी सवाल नहीं पूछा था अब इसलिए मजबूरी में सवाल पूछना पड़ रहा है मेडम क्योंकि आप मेरा इस्टिंग कर रही ट अगर यह घर गिर जाए तो आपना मंत्री कहा है कौन है और अभ्णा मंत्री भीहार का सिष्टम ते आपम है मैडम अगर कोई पत्रकार आपको तंग नहीं कर रहा है न तो उसको आप भी तंग मत किया कीजे ठीक है न मैं कहीं आप से सवाल नहीं पूछा था यह तीन सवाल इसलिए पूछा मजबूरी में क्योंकि मेरा ही एस्टिंग आप कर रही थी मैडम चुकि गूरू को मैं बहुत रिस्पेक्ट देता हूं मैडम बस उमीद है कि आप लोग भी हमें रिस्पेक्ट देंगे ताकि हम और आप मिलके तथा इस देश का पब्लिक जनता मिलके जो है न सिस्टम सुधारेगा वरना अगर आप सोचिएगा कि हम थोड़ा सा लूट ले ये लोग सोचेंगे चुना जीवी लोगों कोई मंदार बनना होगा सही है कि नहीं मेडम सही है आप से पूछेंगे चिंता मत कीजे आप भी हमारे सवालों का जबाब नहीं दे पाईएगा उमीद कीजे 100% अच्छा ये बताए मेडम एक क्लासरूम मुझे दिखा दीजे एक क्लासरूम सिर्फ आप प् स्थागि नहीं नहीं है पूछेंगे सार मुका देंगे किसमें पूरा मुखा चली सर आज आज आजे अब देखेंगे हम लोग कि कौन सा वी है आज ही है सर, आज आज ये क्लास्रूम ये देखिव है इस ब्लैक बॉर्ड पर बच्चों को पढ़ाया जाता है देख लिए और इस ब्लैकरत्बॉर्ड पर बच्चों को पढ़ाया जाता है यह है classroom और देखिए दिवालों पे असलील असलील बाते लिखी गई रहती है देख सकते हैं यह देखिए दिवालों पे असलील असलील बाते असलील असलील चित्र बनाया गया रहता है देखिए ध्यान से देखिए द्यान से देखिए चलिए लड़की का नम ब्लैक बोड़ पर लिखा गया सर नौ साल से ये विद्याले खंडर बन गया है एक मिनट सर अंग्रेज बनाते हैं पूल और भवन तो सो साल चलता है आपका अभी दालत नौवे साल में खॉंडार बन जाएगा देखिये कैसा बना हुआ है यह बहुत बात का बना हुआ बिल्डिंग है और सारी की सारी ब्यवस्ता यहां धोस्त पड़ी हुई है इस स्कूल को पूरी तरह से मैंने बरबाद किया गया है यह डेड़ साल में दो साल में हमारी सिस्टर है सब्सक्राइब सब्सक्राइब और हम से पूछेंगे एक मिनट सर एक मिनट एक मिनट सर आप और यह बच्चों के भविश्य के लिए नहीं आए जो दलीत के बच्चे इसमें पढ़ते हैं उनको भविश्य के लिए नहीं आए एक मिनट एक मिनट एक मिनट आप चलिए बाहर से बात करेंगे लेकिन हमको आपको कैसे पता चला आपको कैसे पता चला आपको की स्कूल का अप्लिकेशन जो है अपने भाई को देती हैं और भाई साब ले जाके ऊपर देते हैं जबकि के लिए बाइ पता नहिं क्या है कि सरकारी स्कूल का अप्लिकेशन जो है यही से और सायद इस लिए अप्लिकेशन जो है ना मैडम लिख्के देती होंगी उपर नहीं पहुचता होगा इसलिए इसकूल खंड हर बना हुआ है यह खंड हर की जिम्मवारी भाई साथ कि आपकी बहन कितने साल से है इस स्कूल में वह अन्यश में बनी इस में करोना का प्रियाट रहा और यहां का ज सची और हेडमास्टर में क्यों लगाएं कि हम आप पर जाके केस कर देंगे सब्सक्राइब क्यों आपका काम है कि आप बाहर आते हमको बुलाते हम आपके सवालों का जबाब देते कितना चेंप पहले में सकूल खूला है मैं अपको हाथ नहीं लगाएंगा थो कि यह भाई साहब हम पर किता केस कर दें यह किता केस कर दें क्यूंकि यह इस्कूल के कोई नहीं है और हम मीडिया वाले स्क्षात लड़ूंगा मैं और आपको दिखा दूँगा कि हाँ आपसे लड़ूंगा मैं आपको मैं भाव को धंका नहीं रहा हूं आप चलिए कैस कीज़े मेरे उपर आप जो करना कीज़ें मैंने कुछ चब शब्द बोला कि किसी को किसी को मैंने गलत सवाल किया अरे दलीद के बच्चे पड़ते हैं इसमें एक मिनट बढलीद एक्टिबिस्ट हैं दलीदों का हक मारने का प्रियास ना किया जाएं अगे नहें और च्जों से देखे इनाना दुर्टाइं नाम ना होता कि राफे को निखा गिया है कि यह दो निखा गिया यहां पर संगीता क्यूं लिखा गिया है यह देखिए यह देखिए यह देखि का फैसे पढ़ेंगे और फिकार दिया कोई दिखा सकते हैं किसने अधिकार दिया है अगर हम गलत हैं तो सरकार हमारे उपर केस करें लेकिन यह क्यों घसब गाएं यह प्रिंसफाल के भाई है और इसलिए प्रीजब अ कि नई नहीं है अपने गरेलूब को बचाने के लिए हैं नहीं है ऑपने बचाने लिए नहीं को बचाने को बचाने आये हैं इसमें दलीद के बच्चों को बचाए जा रहा है नाई बचा रहा है